नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं वैज्ञानिक नाम या साइंटिफिक नेम को याद करने की ट्रिक। देखिए, वैज्ञानिक नाम जो टॉपिक होता है ये कोई ऐसा बड़ा सा टॉपिक तो है नहीं जिसको हम समझा जा सके। इसका तो सिंपल सा फॉर्मूला होता है कि आपको किसी भी तरीके से इसको याद करना होता है, किसी भी तरीके से अपने माइंड में बैठाना होता है। तो इनको माइंड में बैठाने के लिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही शानदार सी ट्रिक, जिनकी सहायता से आपको 10 से ज़्यादा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंटिफिक नेम है उनको यहाँ पर याद कराया जाएगा। तो चलिए चीज़ों को एक एक करके समझते हैं। देखिए, साइंटिफिक नेम पर हम बढ़ें उससे पहले आपको साइंटिफिक नेम की थोड़ी सी बेसिक यहाँ पर बता देता हूँ कि जो भी वैज्ञानिक नाम होता है उसमें हमें दो वर्ड देखने को मिलते हैं। एक वर्ड होता है उस वंश का नाम जिस वंश से वो जीव संबंध रखता है। वंश का नाम मतलब इंग्लिश में अगर बोले तो इसको जीनस नेम बोलते हैं। और एक होता है उसकी जाति का नाम या उसकी स्पीसीज का नाम। जैसे यहाँ पर बात करें एग्जाम्पल की, तो जो ह्यूमन होते हैं, मनुष्य होते हैं, उसका साइंटिफिक नेम होता है होमोसेपियंस। अब होमोसेपियंस में जो होमो है ना, होमो उस वंश का नाम है, उस जीनस का नाम है जिसकी एक जाति है सेपियंस। ठीक है, सेपियंस एक जाति है जिसमें हम मनुष्य को शामिल करते हैं, और सेपियंस जो है ये होमो वंश की जाति है। होमो वंश है ना, इसमें कई सारी जातियां हो सकती है और उन्हीं जातियों में से एक जाति है सेपियंस। तो इस तरीके से साइंटिफिक नेम किसी भी जीव को दिया जाता है। अब यहाँ पर आपको एक और वर्ड देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, यहाँ पर लीन भी लिखा हुआ है। तो कभी-कभी जो तीसरा वर्ड होता है ना, वो उस साइंटिस्ट का नाम होता है जिस साइंटिस्ट ने सबसे पहले उस जाति को खोजा या उस जाति को नाम दिया। जैसे ही होमोसेपियंस की बात करें तो ह्यूमन का जो साइंटिफिक नेम था वो सबसे पहले लिन नाम के वैज्ञानिक ने दिया था, इसलिए कभी-कभी उस वैज्ञानिक का नाम भी उस तीसरे अक्षर के रूप में वहां पर रख दिया जाता है जिसने सबसे पहले उस नाम को बताया था। ठीक है, अब बात करें यहाँ पर जीवों के वैज्ञानिक नाम की पद्धति की, तो सबसे पहले जो सिस्टम था, जो दो नाम वाला सिस्टम है जिसको अभी हमने डिस्कस किया, इसके बारे में सबसे पहले बताया था कैरोलस लीनियस ने। और बात करें वैज्ञानिक नामों की भाषा की, तो वैज्ञानिक नाम जो होते हैं ये लैटिन भाषा में दिए जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखें आप एग्जाम्पल की सहायता से हम समझते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है होमोसेपियंस, जो कि मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। अब ना तो ये हिंदी भाषा का शब्द दिख रहा है, ना ही इंग्लिश भाषा में इस तरह के कोई वर्ड है, तो ये वर्ड आते हैं लैटिन भाषा से। अब बात करें इसके फॉन्ट की, तो देखिए जो वैज्ञानिक नाम होते हैं ना वो लिखे जाते हैं इटैलिक फॉन्ट में। इटैलिक फॉन्ट जो होता है ये कुछ इस तरह का फॉन्ट होता है जिसमें वर्ड जो होते हैं ये कुछ इस तरीके से तिरछे तिरछे लिखे जाते हैं। तो फॉन्ट होगा इटैलिक फॉन्ट और भाषा हो गई इसकी लैटिन भाषा। अब हम बढ़ते हैं वैज्ञानिक नाम की तरफ। देखिए, सबसे पहला वैज्ञानिक नाम है हमारा गाय। गाय का साइंटिफिक नेम होता है बोस इंडिकस। अब बोस इंडिकस हम कैसे याद रखेंगे? देखिए, गाय जो होती है, जैसा कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, भारत में उसको पूजा जाता है, मतलब एक बोस की तरह माना जाता है, एक देवता की तरह, माता की तरह माना जाता है। तो बोस ऑफ इंडिया हम इसको कह सकते हैं क्योंकि इसको बोस की तरह पूजा जाता है, बोस की भी हम पूजा करते हैं। तो बोस ऑफ इंडिया जो वर्ड है इससे हम निकाल लेंगे बोस इंडिकस। ठीक है, तो जिस साइंटिफिक नेम में आपको बोस दिखे और इंडिया दिखे तो वहां पर आपको क्या समझना है, वहां पर आपको रिलेट करना है बोस ऑफ इंडिया। और बोस ऑफ इंडिया वही होगा जिसका हम पूजा करेंगे। तो पूजा किसकी करते हैं हम? गाय की। तो इस तरीके से गाय का साइंटिफिक नेम जो होगा वो हो जाएगा बोस इंडिकस। अब बढ़ते हैं दूसरे वैज्ञानिक नाम की तरफ। दूसरा वैज्ञानिक नाम है मनुष्य का। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होता है होमोसेपियंस। अब ये किस तरीके से हम याद रखेंगे? देखिए, होमोसेपियंस में आपको दो वर्ड दिखाई दे रहे होंगे, एक होता है होमो जिससे हम निकाल लेंगे होम, और एक होता है सेपियंस जिससे हम निकाल लेंगे सेम्पेन। तो सारे जीवों में ऐसा कौन सा जीव है जो सबसे बुद्धिमान है, ठीक है, जिसके पास घर भी है और शैंपेन भी है, या फिर इन दोनों चीज़ों का जो यूज़ कर सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इंसान ही हो सकता है, सिर्फ मनुष्य ही हो सकता है जो इन दोनों चीज़ों को यूज़ कर सकता है और इन दोनों चीज़ें जिसके पास होंगी। तो यहाँ पर होमोसेपियंस जो होगा ये हो जाएगा साइंटिफिक नेम मनुष्य का। अब हम बात करते हैं तीसरे वैज्ञानिक नाम की। तो तीसरा वैज्ञानिक नाम है कुत्ते का। देखिए कुत्ते का वैज्ञानिक नाम होता है कैनिस फैमिलियरिस। अब ये हम किस तरीके से याद करेंगे, देखिए कैनिस फैमिलियरिस जो है ना, इसको आप अलग अलग लिख लीजिए। कैनिस फैमिलियरिस को हमने क्या लिख लिया, केन इस फैमिलियरिस। कैनिस फैमिलियरिस को आप थोड़ा थोड़ा हिंदी निकालेंगे तो कुछ इस तरह की हिंदी आएगी कि कौन हमारी फैमिली हो सकता है, ऐसा कौन सा जानवर है जो हमारी फैमिली हो सकता है। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कुत्ता। देखिए ये वाला जो कुत्ता है आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, बहुत ही क्यूट सा कुत्ता है, मतलब इसकी शक्ल से ऐसा लग रहा है कि ये बोल रहा है कि हाँ मैं आपकी फैमिली हो सकता हूँ। तो ऐसा कौन सा जानवर है जो आपकी फैमिली में रह सकता है, आपकी फैमिली की तरह रह सकता है, तो वो होगा कुत्ता या डॉग, ठीक है। तो जिस वर्ड में, जिस साइंटिफिक नेम में आपको दिखाई दे रहे केन इस फैमिलियरिस, मतलब ये खुद पूछ रहा है साइंटिफिक नेम कि कौन आपकी फैमिली हो सकता है, तो वहां पर आपको ध्यान रखना है कि कुत्ता या डॉग जो होता है ये हमारी फैमिली हो सकता है, तो इसलिए इसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा कैनिस फैमिलियरिस। अब हम बात करते हैं चौथे साइंटिफिक नेम की। तो चौथा साइंटिफिक नेम हमारा यहाँ पर आता है आम का। आम को हम इंग्लिश में कहते हैं मैंगो और इसका साइंटिफिक नेम होता है मैंगीफेरा इंडिका। अब मैंगीफेरा इंडिका से ही हम वर्ड निकालें, देखिए मैंगी से हमने निकाल लिया मैंगी और मैंगी से हमने निकाल लिया मैंगो, तो ये तो बहुत ही सिंपल सा है। आम को हम इंग्लिश में मैंगो कहते हैं, तो आपको साइंटिफिक नेम में मैंगी शब्द दिख जाएगा, तो वहां से आप पकड़ लेंगे कि ये साइंटिफिक नेम किसका है, मैंगो का है। अब इंडिका हम कैसे याद रखेंगे, देखिए इंडिका होती है एक कार, ये कार होती है इंडिका जो कि टाटा की एक कार है। अब जब गर्मी में आम आते हैं तो हमको बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत ही पसंद आते हैं, तो हमारा मन ऐसा करता है कि हम इतने सारे आम लाएं कि ये गाड़ी बाजार में ले जाएं टाटा इंडिका और इंडिका भर भर के हम आम लाएं, ठीक है। तो जिस वर्ड में आपको मैंगो दिखे वो मैंगो का होगा, और इसको हम कैसे लाएंगे, इंडिका से भर भर के लाएंगे, तो मैंगीफेरा इंडिका साइंटिफिक नेम हो जाएगा मैंगो का, ठीक है। इसका भी मैं आपको क्वेश्चन लगवाऊंगा, तब आपको पता चलेगा कि बहुत ही शानदार तरीके से बिना किसी मेहनत के आपके माइंड में ये साइंटिफिक नेम बहुत ही शानदार तरीके से बैठ चुके हैं, ठीक है। तो आप बिल्कुल बिना फिक्र करे आप इन साइंटिफिक नेम को देखते जाइए, बस वीडियो को, वीडियो के आखिर तक सारे साइंटिफिक नेम आपके माइंड में बहुत ही अच्छे तरीके से बैठ जाएंगे। अब बढ़ते हैं पांचवें साइंटिफिक नेम की तरफ। पांचवा साइंटिफिक नेम है मक्खी का। देखिए मक्खी जो होती है उसको इंग्लिश में बोलते हैं हाउस फ्लाई और इसका साइंटिफिक नेम होता है मस्का डोमेस्टिका। अब मस्का डोमेस्टिका जो इसका साइंटिफिक नेम है, इससे हमने वर्ड निकाला मस्का, ठीक है, मस्का वर्ड हमने निकाला। अब जब हम किसी को मस्का लगाते हैं, मस्का लगाने को हम और क्या बोल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं कि हमने मक्खन लगाया उसको। मक्खन लगाएंगे, जब मस्का लगाएंगे, अगर हम किसी व्यक्ति के सिर पर अगर मक्खन लगा देंगे, मस्का लगा देंगे, तो क्या होगा, उसके सिर पर मक्खी बैठ जाएगी। मतलब अगर किसी को हम मस्का लगाएंगे तो मक्खन लगाएंगे, और मक्खन लगाएंगे तो क्या हो जाएगी, मक्खी बैठ जाएगी। तो मक्खन लगाने से हम मस्का लगाना निकालेंगे और मस्का से ही हमारा वर्ड निकल जाएगा जो होगा हमारा मस्का, ठीक है। तो मस्का और डोमेस्टिका आपको पता ही है, डोमेस्टिका मतलब घर, मतलब ये घरेलू मक्खियां होती है, घर में पाई जाती है सामान्यतः, उस मक्खी का नाम होता है मस्का डोमेस्टिका।
अब हम बात करते हैं छठे वैज्ञानिक नाम की। तो छठा वैज्ञानिक नाम है मेंढक का। मेंढक को हम इंग्लिश में कहते हैं फ्रॉग और इसका साइंटिफिक नेम होता है राना टिग्रीना। ठीक है, राना टिग्रीना से ही हमको वर्ड निकालना है। किस प्रकार से वर्ड निकालेंगे? देखिए, राना से हमने निकाला वर्ड रानी और टिग्रीना से हमने वर्ड निकाला रीना। ठीक है, तो मेंढकों की एक रानी थी जिसका नाम था रीना। ठीक है, रीना नाम की एक रानी थी जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब ये जो रानी थी ये क्या चाहती थी कि कोई भी मेरे जो प्रजा है, मेरी जो सारी मेंढकें हैं, उनमें से कोई भी कुछ नहीं बोले, सब चुपचाप रहे और सिर्फ और सिर्फ मैं ही टिगिर टिगिर करूं। जो मेंढकों की आवाज होती है टिगिर टिगिर, वो सिर्फ ये रानी ही करना चाहती थी। तो रानी कौन है? रीना नाम की एक लड़की है, रीना नाम की एक मेंढक है जो क्या है, मेंढकों की रानी है और ये क्या चाहती है कि सिर्फ मैं ही टिगिर टिगर करूं। तो ये तीनों के तीनों वर्ड आपको मेंढक के वैज्ञानिक नाम में मिल जाएंगे। ठीक है, राना से हमने निकाला था रानी, ठीक है, और रीना क्या है, इसके टिगरीना में ही मिल जाएगा आपको रीना। और ये क्या करने चाह रही है, टिगिर टिगिर करने चाह रही है। तो उस प्रकार से आपका नाम इसका क्या हो जाएगा, मेंढक का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा राना टिगरीना। अब हम बात करते हैं सातवें वैज्ञानिक नाम की। तो सातवां वैज्ञानिक नाम है धान या चावल का, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं राइस, और इसका साइंटिफिक नेम होता है ओराइजा सटाइवा। देखिए, धान या राइस जो होता है ये भारत में काफ़ी ज़्यादा खाया जाता है, काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद होता है। इसके हम पुलाव बनाते हैं, बिरयानी बनाते हैं। तो ये इमेजिन कीजिए कि जब कोई आपका दोस्त आपके घर पर आता है तो आपने क्या किया, उसके लिए बहुत ही अच्छी सी बिरयानी बनाई या फिर उसके लिए बहुत ही अच्छा सा पुलाव बनाया। तो ये जो पुलाव था आपने उसको एक कटोरी में दे दिया, छोटी सी कटोरी में, और उसको क्या है, पुलाव या बिरयानी जो थी वो उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो आपने उसको छोटी सी कटोरी में दे दिया, वो तो उसने खा लिया। ठीक है, उसके बाद उसका मन हो रहा है कि यार ये तो बहुत ही अच्छा बना है, मैं इसको थोड़ा सा और खा लूँ, थोड़ा सा और मिल जाए तो अच्छा है। तो आपने उससे पूछा कि और लेगा क्या? तो उसका क्या है, बहुत देर से वो तो भरा हुआ बैठा था, उसने क्या बोला, भाई और लाए जा, और लाए जा, मतलब उसको चावल बहुत ही ज्यादा पसंद था, तो उसने क्या बोला, और लाए जा, और लाए जा से हम क्या निकाल लेंगे, ओराइजा। ठीक है, तो चावल अगर आपको दिख रहा है तो आपको सबसे पहले क्या इमेज में आएगा, सबसे पहले इमेज में आएगा कि चावल उसको नहीं मिल रहा था, उसको बहुत ही ज्यादा पसंद था, तो वो क्या बोल रहा था अपने दिमाग में कि भाई और लाए जा, और लाए जा। और उसका जो दोस्त था, मतलब आप थे, आप क्या कर रहे थे, उसके मजे ले रहे थे, आप उसको चावल नहीं दे रहे थे, तो उससे क्या थी, उसकी लार टपक रही थी, उसकी सलाइवा टपक रही थी। ठीक है, तो आपका दोस्त तो बोल रहा था कि भाई और लाए जा, और आप उसको दे नहीं रहे थे, उससे क्या हो रही थी, उसकी लार टपक रही थी, उसकी सलाइवा टपक रही थी, उससे आप वर्ड निकाल देंगे सटाइवा। तो इस तरीके से राइस का जो वैज्ञानिक नाम है वो हो जाएगा ओराइजा सटाइवा। ओराइजा हमने निकाला और लाइजा से, और सटाइवा हमने निकाला सलाइवा से। ठीक है, बहुत ही शानदार तरीके से आपको याद हो गया होगा कि ओराइजा सटाइवा जो है वो राइस का या बिरयानी का या चावल का या पुलाव का, ठीक है, इस तरीके से रिलेट करेंगे तो आपके माइंड में बहुत ही शानदार तरीके से बैठ जाएगा। तो राइस का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा ओराइजा सटाइवा। अब हम बात करते हैं कुछ और वैज्ञानिक नाम की। यहाँ पर आपको वैज्ञानिक नाम दिखाई दे रहा है गेहूं का। तो गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है ट्रिटिकम एस्टिवेटम। देखिए, गेहूं जो होता है ये भारत में काफी ज्यादा खाया जाता है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये सारे जो ऊपर के स्टेट है इनमें गेहूँ काफ़ी ज़्यादा खाया जाता है। तो गेहूँ इनमें इतना खाया जाता है, ट्रक भर भर के खाया जाता है कि ये कम पड़ जाता है, ठीक है। ट्रिटिकम से हम निकालेंगे कि ट्रक भर भर के खा रहे हैं और इतना खा रहे हैं कि ये कम पड़ गया। तो इस तरीके से आप रिलेट करके याद रख सकते हैं कि गेहूं का जो वैज्ञानिक नाम है उसमें आपको ट्रिटिकम दिखाई देगा, मतलब ट्रक भर भर के खाया जा रहा है, वो ट्रक भर भर के इतना खा रहे हैं कि कम पड़ रहा है, तो ट्रिटिकम एस्टिवेटम गेहूं का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा। अब हम बात करें मटर की, मटर या फिर पी जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, इसका वैज्ञानिक नाम होता है पाइसम सटाइवम। पाइसम सटाइवम, पाइसम से हम क्या निकालेंगे, पैसा निकाल सकते हैं, ठीक है। मटर ऐसी चीज होती है जो बहुत ही लोगों को पसंद होती है, इसको आप सब्जी में भी डालते हैं, ये वैसे भी खा लेते हैं, ठीक है, गोभी मटर, आलू मटर बनाते हैं, तो इसको क्या बहुत जगह यूज किया जाता है। तो इसको कोई भी आपको फ्री में नहीं देना चाहता, इसको देने के लिए आपसे क्या करेंगे, इससे पैसे लेंगे, मतलब बिना पैसे के नहीं देंगे। तो बिना पैसे के नहीं देंगे वो कौन सी चीज़ होगी, वो होगी मटर, क्योंकि मटर को हम बहुत सारी सब्जियों में यूज करते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको रिलेट कर करके याद रखना पड़ेगा, जब भी आपको ये साइंटिफिक नेम याद होंगे, नहीं तो वैसे तो आपको एग्जाम में बहुत कंफ्यूज करेंगे। और इसी तरीके से चने का वैज्ञानिक नाम होता है सीसर एरिएंटिनम, ठीक है। ये कुछ दस वैज्ञानिक नाम हम यहाँ पर लेकर आए थे। अब हम इसके कुछ क्वेश्चन लगाते हैं, देखते हैं कि इतनी देर हमने पढ़ा है तो आपको याद हुआ है भी कि नहीं हुआ है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर आ रहा है कि कुत्ते का वैज्ञानिक नाम क्या है। देखिए कुत्ते की स्टोरी याद कीजिए, कुत्ते की क्या स्टोरी थी, कुत्ता था वहां पर बहुत ही क्यूट सा, वो क्या बोल रहा था, वो बोल रहा था कि मैं आपकी फैमिली बन सकता हूँ, can I families, मतलब can I families, वो बोल रहा था क्या मैं आपकी फैमिली बन सकता हूँ। तो आपको किस वर्ड में यहाँ पर फैमिली दिख रहा है, ठीक है, बोस इंडिकस, इसमें आपको फैमिली नहीं दिख रहा है, डोमेस्टिका में भी आपको फैमिली नहीं दिख रहा है, सिर्फ यही ऑप्शन है आपका बी जिसमें आपको दिख रहा है केन इस फैमिलीज। तो केन इस फैमिलीज किसने कहा था, ये कुत्ते ने कहा था कि कुत्ते का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा, कैनिस फैमिलीज। दूसरा यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो गाय की हमने क्या स्टोरी याद की थी कि गाय की हम पूजा करते हैं पूरे देश में, और गाय को हम क्या मानते हैं, बोस मानते हैं, मतलब इंडिया की बोस कौन है, गाय है। तो जिस वर्ड में आपको दिखाई दे रहा है, पहला ही ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है बोस आपको दिखाई दे रहा है और इंडिया भी आपको दिखाई दे रहा है, तो गाय का वैज्ञानिक नाम यहाँ पर क्या हो जाएगा, बोस इंडिकस हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आपका है मक्खी, मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो मक्खी का हमने क्या याद किया था कि मक्खी कहाँ पर बैठेगी, जब हम किसी के सर पे मक्खन लगा देंगे, मक्खन लगा देंगे मतलब क्या लगा देंगे, मस्का लगा देंगे, ठीक है। तो जिस वर्ड में आपको मस्का दिखाई दे वो क्या हो जाएगा, मक्खी का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा। यहाँ पर तीसरा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा है मस्का, ठीक है, और डोमेस्टिका का मतलब क्या है, ये घरेलू मक्खी है जो घर में रहती है, डोमेस्टिक रहती है, ठीक है। तो मस्का डोमेस्टिका हो जाएगा मक्खी का वैज्ञानिक नाम। अब हम बात करते हैं चौथे क्वेश्चन की। चौथा क्वेश्चन है मेंढक का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो मेंढक की मैंने क्या स्टोरी बताई थी कि एक लड़की है, एक मेंढक है जिसका नाम क्या है, रीना है, ठीक है। रीना नाम की रानी है जो मेंढकों की रानी है। तो रीना रानी आपको कहाँ दिखाई दे रही है, बी ऑप्शन में दिखाई दे रही है राना, राना से हमने निकाला था रानी, और रीना से हमने निकाला था रीना उसका नाम, और वो क्या कर रही थी, टिगिर टिगिर, तो राना टिगरीना मेंढक का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है चावल। तो चावल के लिए हमने क्या स्टोरी याद की थी, अभी याद कीजिए, सबसे आखिरी में याद की थी कि आपका दोस्त है जो आपके घर आता है और उसको चावल बहुत पसंद है, पर आपने उसको थोड़े से दिए हैं, तो वो क्या बोलेगा, और लाए जा, और लाए जा, और क्या होगी, उसकी लार टपकेगी, उसकी सलाइवा टपकेगी। तो और लाइजा से हमने निकाला था ओराइजा, और सलाइवा से हमने निकाला था सटाइवा, तो ओराइजा सटाइवा जो होगा ये चावल का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने आपको 10 वैज्ञानिक नाम बहुत ही शानदार तरीके से याद करा दिए। ये नया कॉन्सेप्ट हम लेकर आए हैं, अभी तक हम टॉपिक वाइज NCERT पढ़ रहे थे। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा है, मेहनत अच्छी लगी है, तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह के और भी वीडियोस और भी साइंटिफिक नेम लेकर आऊँ तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, उसके बाद ही मैं इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर आऊँगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि ऐसी ही शानदार जानकारी वाले वीडियो जब भी हम अपलोड करें तो उनके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।